हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू माई चैनल दोस्तो आज मैं आपको ऐसा नुस्का बताने जा रहे हूँ जो एक ऐसे बजूर का अपनाया हुआ है जिन्होंने कभी भी जिन्दगी में दवाई नहीं खाई यानि कि उन्हें दवाई की जुरूरत ही नहीं पड़ी ये नहीं है कि उन्हें कोई बिमारी नहीं लगी लेकिन उन्होंने एलोपेथिक मेडिसिन नहीं ली तो उन्होंने क्या किया उन्होंने कौन सी दवाई ली दोस्तो अगर आयूपेथ की बात करें तो हमारे आसपास जितनी भी प्राकर्तिक वनास्पती है या पर संसादन मौजूद हैं उनके अनेकों फाइदे बताए गए हैं आज आपको हम उनी में से एक ऐसी ओशदी ऐसे पत्ते के बारे में बताने वाले हैं जो कि हमारे शरीर की काफी सारी बिमारियों को जड़ से खतम कर सकता है इसमें पाए जाने वाले तमाम उशदी गुनों के अधार पर आप कह सकते हैं कि ये एक आयरुवेधिक उशदी एक जड़ी बुटी है इसके अंदर बिटामिन सी, प्रोटीन और बहुत सारे लाब दायक पदाफ्त मौजूद हैं सबी नूट्रीशन की मौजूद्गी के कारण अनेक परकार के रोगों में पान के पत्ता जिसका इस्तमाल हमने करना है पान के पत्ते के फाएदे काफी अधिक है जो आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं आज की वीडियो में हम जानेगे कि पान के पत्ते का उपयोग किस बिमारी में और कैसे किया जाए ये सारी जानकारे आपको बताने वाले हैं दोस्तो जो ये पान का पत्ता है ये वाद के लिए सूपर उशदी है यानि कि वाद के रोगों को दूर करने के लिए सबसे बड़ी उशदी है पान के पत्ते के उशदी गुनों का वर्नन चरक सहीता में भी किया गया है चलिए एक एक करके जानते हैं पान के पत्तों के फायतों के बारे में और इसका उपयोग कैसे करना है आजकर जोडों में दर्ध बहुत आमसा हो गया है बजुर्गों में ही नहीं बलकि युवाओं में भी ये दर्ध देखने को मिल रहा है गठिया की कारण चलने में दिक्कत आती है एक जगा पर लगातार बैठे रहने से काम करते रहने से पैरों में दर्थ, कमर दर्थ होने लगता है श्रीमें अकड़न आने लगती है अगर आप शुरुवात में इन समस्याँ को दूर कर लेंगे तो आपको कभी भी इस तरह की ओंबीर समस्या का सामगा नहीं करना पड़ेगा आपको करना क्या है? रात को सोने से पहले एक तांबे के लोटे में या फिर गिलास के अंदर पानी भर कर रख दीजिए सुबह उठकर सबसे पहले तांबे के बरतन वाला पानी पी लीजिए आप उसे हलका सा गुनकुना कर सकते हैं तांबे के बरतन में रखा हुआ ये पानी हमारे श्रीर के जो जोड है उनमें जो दर्द होता है या फिर वात कटी हो चुकी है उनको दूर करने का काम करता है पानी पीने के बाद आपने एक पता पान का लेना है और उसके अंदर एक ग्राम के बराबर यानि कि एक चने के बराबर आपने चुना लगा देना है चुना बस इतना की हो जैसे कनक का दाना होता है इतना और आपने इसे चबा चबा कर खा लेना है अगर आप पान का पता चबाना नहीं चाहते तो जब आपने रात को तांबे के बरतन में पानी भरकर रखा था तो आप उसी के अंदर मैश करके पान का पता भी मिक्स कर दीजिए और सुबह आप इसके अंदर वो जो आपको मैंने चूना बताया है करक के दाने जितना वो भी इसमें मिक्स कर दीजिए बहुत अच्छे से मिक्स कर दीजिए और इस पानी को पी लीजिए आप इस पानी को चान कर भी पी सकते हैं 15 दिन लगातार अगर आप इस तरीके से तांबे की बर्तन का पानी प्लस चुना और आपने जो पान का पता है खा लीजिए या फिर इसका जैसे मैंने आपको बताया पानी पी लीजिए तो ऐसा करने से आपके अंदर कैल्शियम बरपूर हो जाएगा साथी साथ ये एंटी इंफ्लमेंटरी गुनों से भरा हुआ है ये आपकी हडियों में होने वाली सूजर को पिलकुल दूर कर देगा हडियों को मजबूत कर देगा पान के पत्ते के इस्तमाल से आप जोडों के दर्द घुटनों के दर्द से बहुत ही जल्दी चुटकारा पालेंगे इसकी इलावा सर्दी खांसी जुखान चाती में या फिर अपके फेफ़रों के अंदर बल्गम जमा हो चुक ये सांस लेने में तकलीफ आती तो ये समस्यां भी पान के पत्ते के इस्तमाल से दूर होती है इस पानी को पीने के इलावा सांस की तकलीफ में या फि इसके उपर सरसों का तेल लगा हुआ था, इसको आपने अपनी चाती के उपर रखना है, यानि कि लंग्स के उपर रखना है, ऐसा करने से सर्दी, जुखाम, खांसी, ये मेल्ट होकर बाहर हो जाएगी, कफ बाहर निकल जाएगी, इसके इलावा, शूगर जैसी ब्यंकर बिम करती है, ये ब्लड शूगर को नॉर्मल करने का काम करती है, इसके इलावा, अगर कब्ज की समस्या रहती है, तो पान के पत्ते का नियमी तोर पर सेवन करने से, जो भी खाना खाते है, वो बहुत अच्छे से पच जाता है, मुझे अंदर आपके दुरगंद आती है, स्मेल तो वो भी ठीक हो जाती है, इस एक पत्ते को आपने चबा कर ही अंदर निकलना है, या फिर जैसे मैंने आपको बताया, मैश करके तांबी के बरतन में भीगो कर ही रखती जिए, सबेचान कर पी लीजिए, या फिर वैसे ही पी लीजिए, अगले फाइदे की बात करें तो भूख से सब्बंदित समस्याओं या फिर पेट खराब होने की समस्या में भी पान का पता जबरदस्ट फाइदा करता है, दरसल पान के पता भूख लगाने में और हार्मोनल अगर इंबिलन्स हो चुका है तो उसको भी ठीक करने में मदद करता है, या शरीर से विशाक्त इसलिए क्या करना है खाना खाने की बाद आपने एक पान का पता चबा लेना है, अच्छे से चबा कर उसे अंदर निगर लीजिए, तो आपका खाना बहुत अच्छे से बच जाएगा और पेट से समदित कोई समस्या नहीं होगी जैसे की गैस, एपच, एसिडिटी या कब की समस्या, इसके इलावा बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनको अंदरूनी कमजोरी की समस्या रहती है, तो उनको भी रोजाना पान के पत्ते का इस्तमाल जरूर करना है, दोस्तों पान के पत्ते के बेब मिसाल फाइदे हैं, अगर डिटेल में बताया जाए तो ये वीड इस्तमाल कीजिए, गठिया हो चुका है, फिर भी पान के पत्ते का इस्तमाल कीजिए, आपको हाइडर प्रेशर है, तब भी आप पान के पत्ते का इस्तमाल कीजिए, यनि पान का पत्ता आपकी पूरी बॉड़ी को डिटॉक्स करने और सारी बीमारियों को दूर करने में स सक्षम है और इसका स्वाथ भी काफी अच्छा होता है यह नहीं है कि आप इसे खा नहीं सकते बच्चे बज़ुर्ग युवा सभी इसका इस्तमाल कर सकते हैं दोस्तों यह जानकरी इंफॉर्मिशन यही तक थी तो उमीद करती हूं कि आशा करती हूं कि यह जानकरी आपके काफी फायते मंद होगी अगर आपको इस जानकरी अच्छी लगी आपके काम की है तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा और अगर आपके कोई भी सवाल हो तो आप ज़रूर पूछिए आपकी हर एक सवाल का ज़रूर दिया जाएगा मिलते हैं दोस्तों नेक्स वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद